हेलो एंड welcome दोस्तों, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel defence point पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं Indian Coast Guard Navik GD और DB exam के सेक्शन वन की तैयारी के लिए साइंस फिजिक्स का एक प्रैक्टिस सेट। तो दोस्तों वीडियो जो है आज बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर से देखिएगा। लेकिन इससे पहले कि हम आज का ये वीडियो शुरू करें, अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब जरूर से कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आप लोगों को हमारे द्वारा दिए जाने वाले सभी लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का ये वीडियो बिना किसी देरी के। तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन जो कि आपको दिया गया है कि the theory of relativity is presented by which scientist. Theory of relativity यानी कि सापेक्षता का सिद्धांत जो है वो किसके द्वारा दिया गया था? तो सापेक्षिकता का सिद्धांत यानी कि the theory of relativity is given by Albert Einstein. ठीक है, तो एल्बर्ट आइंस्टीन के द्वारा जो है थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी दी गई थी। तो इसके लिए जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन जो कि आपको दिया गया है कि what type of lens is used in magnifying glass. ठीक है, यानी कि मैग्नीफाइंग ग्लास में जो है वो कौन सा लेंस प्रयोग किया जाता है? तो मैग्नीफाइंग ग्लास में जो है वो कॉन्वेक्स लेंस को प्रयोग में लाया जाता है। तो इसके लिए जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा option number C, convex lens. चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन जो कि आपको दिया गया है कि the total number of colours exist in sunlight. ठीक है, यानी कि जो सूर्य के प्रकाश की किरण होती है उसमें कुल कितने कलर होते हैं। ठीक है, तो आपको ऑप्शंस दिए गए हैं पाँच, सात, नौ या फिर दस। तो देखिए एक सनलाइट जो होती है यानी कि सूर्य के प्रकाश की किरण, उसमें टोटल सात कलर होते हैं। तो इसके लिए जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा option number B, seven colours. ठीक है, और अगर उन कलर्स की बात करें तो आप जो है उनको शॉर्ट फॉर्म में याद रख सकते हो V I B G Y O R से। ठीक है, यानी कि वेबजीआर से जो है आप उनको याद रख सकते हो। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन जो कि आपको दिया गया है कि who is the first to define speed. ठीक है, यानी कि सबसे पहला व्यक्ति कौन था जिसने स्पीड के बारे में बताया था? तो देखिए गति के बारे में जो है सबसे पहले बताया था गैलीलियो ने। तो इसके लिए जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, गैलीलियो ने जो है वो सबसे पहले स्पीड को डिफाइन किया था। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि दिया गया है कि if the spinning speed of the earth is increased then the weight of a body at the equator will be. ठीक है, यानी कि अगर पृथ्वी की जो स्पिनिंग स्पीड है उसको इंक्रीज कर दिया जाए तो जो शरीर का भार होता है उसका इक्वेटर पर क्या प्रभाव पड़ेगा। ठीक है, यानी कि इक्वेटर पर जो है वो शरीर के प्रभाव, शरीर के भार पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो देखिए इक्वेटर पर जो शरीर का भार होगा वो डिक्रीज हो जाएगा। ठीक है, तो इसके लिए जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, डिक्रीज। ठीक है, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
तो अगला क्वेश्चन जो कि दिया गया है कि which colour deviates least when passing through a prism, ठीक है, यानी कि कौन सा कलर जो है वो सबसे कम विचलित होगा जब वो प्रिज्म से गुजरेगा, ठीक है। तो देखिए इसके लिए जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी रेड। देखिए सबसे कम जो विचलित होता है वो होता है रेड और सबसे ज़्यादा विचलित हो-, जो होता है वो होता है वॉयलेट, ठीक है। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन जो कि दिया गया है कि which colour deviates highest when passing through a prism. जैसा कि मैंने आपको ऊपर बताया कि सबसे कम विचलित जो होता है वो लाल कलर होता है और सबसे ज़्यादा जो विचलित होता है वो वॉयलेट कलर यानी कि बैंगनी कलर होता है। तो इसके लिए जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा option number C, violet colour deviates highest, ठीक है, when passing through a prism. चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि इलेक्ट्रॉन्स कैरी ए, ठीक है, यानी कि इलेक्ट्रॉन जो है वो क्या कैरी करता है। तो देखिए इलेक्ट्रॉन जो होता है वो एक नेगेटिव चार्ज को कैरी करता है। तो इसके लिए जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा option number B, negative charge, ठीक है। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। तो नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि प्रोटॉन कैरी ए, ठीक है, यानी कि प्रोटॉन जो है वो अपने साथ क्या कैरी करता है। तो देखिए इलेक्ट्रॉन जो होता है वो नेगेटिव चार्ज को कैरी करता है, लेकिन जो प्रोटॉन होता है वो पॉजिटिव चार्ज को कैरी करता है। तो इसके लिए जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा option number A, proton carry a positive charge. चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिया गया है कि what is the size of electron as compared to proton and neutron, ठीक है, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की तुलना में जो है वो इलेक्ट्रॉन की साइज क्या होगी, ठीक है, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की तुलना में। तो देखिए प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की तुलना में अगर इलेक्ट्रॉन की साइज की बात करें तो इसका आंसर होगा एक बटा अठारह सौ छत्तीस, यानी कि ऑप्शन नंबर सी जो है इसके लिए करेक्ट आंसर हो जाएगा। I hope आप लोगों को समझ आ रहा होगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए अगला क्वेश्चन दिया गया है कि light year is the unit of, ठीक है, तो देखिए लाइट ईयर जो होती है वो किसकी यूनिट होती है ये आपको बताना है। तो देखिए लाइट ईयर जो होती है वो लेंथ की स्पीड होती है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए लेंथ। चलिए देखें नेक्स्ट क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन जो कि आपको दिया गया है कि one light year is equal to, ठीक है, तो देखिए वन लाइट ईयर जो होता है वो किसके बराबर होता है ये आपसे पूछा गया है, ठीक है। तो one light year is equal to six trillion miles, ठीक है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B six trillion miles. देखिए दोस्तों आज जो है मैं आपको टोटल बीस क्वेश्चंस करवाने वाला हूं, तो आपको जो है नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट के माध्यम से मुझे ज़रूर से बताना है कि आपने जो है ट्वेंटी में से कितना स्कोर किया, ठीक है। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करवा रहा हूँ जिनमें से काफ़ी क्वेश्चन जो है प्रीवियस ईयर्स में भी आ चुके हैं, ठीक है। तो आपको जो है ज़रूर से बताना है कि आपको जो है बीस क्वेश्चंस में से कितने क्वेश्चन यहाँ पे आते थे। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
तो अगला क्वेश्चन जो कि आपको दिया गया है कि light from sun reach earth in approximately, ठीक है, यानी कि सूर्य के प्रकाश की किरण जो है वो पृथ्वी तक अप्रोक्सीमेटली कितने देर में पहुंचती है, ठीक है। तो इसके लिए जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 8 मिनट्स, ठीक है। जो सूर्य के प्रकाश की किरण होती है वो 8 मिनट में जो है धरती तक पहुंच जाती है, ठीक है। चलिए देखें अगला प्रश्न। तो नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि hertz is the SI unit of, ठीक है, यानी कि हर्ट्ज जो है वो किसकी एसआई यूनिट होती है। तो हर्ट्ज जो होती है वो फ्रीक्वेंसी यानी कि आवृत्ति की जो है वो एसआई मात्रक होता है, ठीक है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी फ्रीक्वेंसी यानी कि आवृत्ति। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि the velocity of the sound is highest in, ठीक है, देखिए साउंड वेलोसिटी जो है वो सबसे ज़्यादा हाईएस्ट कब होगी साउंड में, ठीक है, the velocity of the sound is highest in metal, ठीक है। अगर कोई भी इस्पात की अगर बात हो, यहाँ पे इस्पात की अगर बात करेंगे तो वहाँ पर जो है वो वेलोसिटी सबसे ज़्यादा हाईएस्ट होगी, ठीक है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए मेटल। चलिए देखें नेक्स्ट क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन दिया गया है कि in sonar which kind of wave is used, ठीक है, यानी कि सोनार में जो है वो कौन सी तरंगों का इस्तेमाल किया जाता है। तो देखिए सोनार जो होता है उसमें अल्ट्रासोनिक तरंगों का प्रयोग किया जाता है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी अल्ट्रासोनिक तरंगें। अगला प्रश्न आपको दिया गया है कि which one of type radiation has the longest wavelength, ठीक है, यानी कि कौन से रेडिएशन में जो है वो लॉन्गेस्ट वेवलेंथ होती है। तो आपको ऑप्शंस दिए गए हैं इंफ्रारेड, अल्ट्रावायलेट, एक्स रेज या फिर रेडियो वेव्स, ठीक है। तो देखिए रेडियो वेव्स जो होती है उनमें रेडिएशन जो है वो, अ, सबसे लॉन्गेस्ट वेवलेंथ इनकी होती है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा option number D radio wave. अगला प्रश्न दिया गया है कि which one of the following ray has minimum wavelength, ठीक है, यानी कि इनमें से कौन सी की, अ, रे की जो है वो मिनिमम वेवलेंथ होती है, ठीक है। देखिए सबसे कम मिनिमम जो वेवलेंथ होती है वो होती है गामा किरणों की, ठीक है। तो करेक्ट आंसर जो होगा वो हो जाएगा option number D, sorry A, gamma किरणें, ठीक है। गामा किरणों की जो है वो वेवलेंथ मिनिमम वेवलेंथ होती है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि हु डिस्कवर्ड एक्सरेज, ठीक है, यानी कि एक्स किरण, एक्स किरणें जो है उनकी खोज किसने की थी। तो देखिए एक्स किरणों की खोज जो की, की गई थी वो विलियम रंगटन के द्वारा की गई थी। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C William Röntgen. चलिए देखिए आज के इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन। तो लास्ट क्वेश्चन आपको दिया गया है कि according to the equate, quantum theory of light, ठीक है, यानी कि प्रकाश के क्वांटम थ्योरी के सिद्धांत के अनुसार the energy of light is carried in discrete units are called, ठीक है। तो इसके लिए जो है वो करेक्ट आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। तो देखिए इसके लिए जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी फोटोन, ठीक है।
करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा option number D photon. I hope आप लोगों को सारे क्वेश्चंस जो है वो समझ आ गए होंगे और आपको वीडियो जो है काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा। तो इस वीडियो को अगर लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर से कर दें और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पर जो है आपको Indian Coast Guard Navik GD और डीबी एग्जाम के रिगार्डिंग कंप्लीट प्रिपरेशन करवाई जाती है। और अगर आप लोगों को इन क्वेश्चंस की पीडीएफ चाहिए तो आप लोग जो है हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसकी लिंक जो है आप लोगों को नीचे Description बॉक्स में प्रोवाइड की गई है। इसके अलावा आप जो है Telegram चैनल पर सर्च भी कर सकते हैं at the rate navy M R exam लिख करके आपको जो है चैनल मिल जाएगा, आप वहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर आप लोग इंडियन नेवी, एयरफोर्स और कोस्ट गार्ड के नाविक एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारी website defence point prep dot com के माध्यम से फ्री ऑनलाइन मॉक टेस्ट भी दे सकते हैं, जिसकी लिंक जो है आपको नीचे Description बॉक्स में प्रोवाइड की गई है। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।